हमारे साथ में इस समय राज्य मंत्री Mayankeshvar Sharan Singh जी हैं, उन्हीं से बातचीत करते हैं। मंत्री जी, बसपा सुप्रीमो मायावती एक तरफ कहती है हम गठबंधन किसी से नहीं करेंगे, और सपा के जो सांसद हैं shafiqur rahman barq, वो मायावती जी की तारीफ करते नहीं थक रहे।
अब ये उनका व्यक्तिगत कमेंट है, मैं इसमें क्या कहूँ। अब वैसे मुझे नहीं लगता कि सपा बसपा का कोई गठबंधन होने जा रहा है। अगर होगा भी, सब लोग साथ मिलकर भी लड़ेंगे तो हम लोग उसके लिए भी तैयार हैं। भारतीय जनता पार्टी हमेशा चुनाव जब हो या ना हो, हम लोग 24 घंटे काम करने वाले लोग हैं और इसलिए हम लोग हर हर परिस्थिति से निपटने के लिए तैयार हैं।
shafiqur rahman barq ने यह भी कहा कि मायावती जो हैं उन्होंने अपने समाज के लिए काफ़ी काम किया है।
अब मुझे ये नहीं समझ में आया उन्होंने मायावती जी के समाज के बारे में कहा या अपने समाज के बारे में कहा।
अच्छा, एक चीज़ ये बताइए कि अखिलेश यादव जो हैं सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष, अभी गए अपने चाचा और सपा विधायक शिवपाल यादव जी के घर, संगठन विस्तार की भी बात चल रही, कहा जा रहा है शिवपाल जी को बड़ी भूमिका भी इसमें मिलेगी। भाजपा किस तरह से इस पूरी चीज़ों को देखती है?
ये उनका अंदरूनी मामला है। विपक्षी दल हैं और विपक्षी दल को मजबूत भी होना चाहिए, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आज की परिस्थिति में Uttar Pradesh में भारतीय जनता पार्टी से लड़ने की कोशिश में भी कोई हो।
क्या लगता है इस बार जो चाचा हैं उनको बड़ी भूमिका मिलेगी? क्योंकि पहले भी कई बार चर्चाएं हुई, लेकिन इस बार एक लंबे समय बाद खुद अखिलेश यादव उनके घर गए, लगभग सवा घंटे की बैठक भी हुई।
अब चाहे जिस तरह की भूमिका हो, लेकिन जब ज़मीन पे लड़ने की क्षमता कोई पार्टी खो देती है तो मेरे ख्याल से फिर उस पार्टी के वजूद अपने आप धीमे धीमे ख़त्म हो जाता है।
अच्छा मंत्री जी, एक सवाल ये कि राहुल गांधी जो है वो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, उस यात्रा में उन्होंने विपक्षी दल के नेताओं को भी बुलाया, अखिलेश यादव को भी बुलाया, लेकिन अखिलेश यादव ने शुभकामनाएं भेजी, वहां नहीं गए थे। अब केसीआर की महारैली में जो है अखिलेश यादव शामिल हो रहे हैं, क्या मैसेज दे रहे हैं वो, क्या है मामला?
मुझे नहीं लगता केसीआर जी से मिलने का कोई इफेक्ट आने वाला है आगे आने वाली राजनीति में, और किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव केसीआर जी का Uttar Pradesh में तो बिल्कुल ज़ीरो है, और माननीय अखिलेश जी का तेलंगाना में भी मेरे ख्याल से प्रभाव ज़ीरो है।
जो थर्ड फ्रंट की बात चल रही है, अगर थर्ड फ्रंट तैयार होता है तो भाजपा के लिए कितनी बड़ी चुनौती होगा?
बिल्कुल भी नहीं, और आप ये निश्चित मान के चलिए कोई फ्रंट तैयार नहीं हो पाएगा। ये सब आपस में लड़ मर के फिर वहीं पे बैक टू स्क्वायर वन हो जाएंगे। किसी भी तरह से मुझे नहीं लगता कि चुनाव से पहले या चुनाव के बाद कोई फ्रंट बन पाएगा।
यानी 2024 को लेके माने कि आप लोग निश्चिंत हैं अभी भी?
नहीं, निश्चिंत हम लोग हैं, लेकिन हम लोग ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हैं और ज़मीन पे हम लोग पूरी तरीके से काम करने वाले लोग हैं। भारतीय जनता पार्टी का चाहे बड़ा नेता हो चाहे छोटा नेता हो, सब किसी न किसी एक पन्ने का प्रमुख होता है।
चाहे हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हों, चाहे हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी हों, चाहे हमारे गृह मंत्री जी हों, चाहे प्रधानमंत्री जी हों, वो भी एक ना एक किसी पन्ने के प्रमुख हैं और वो काम उनको भी करना पड़ता है। तो छोटे से छोटा कार्यकर्ता और हमारा सबसे शीर्ष नेतृत्व, वो सब जो है अपने काम में पूरी तरीके से हमेशा पूरी तन्मयता के साथ लगे रहते हैं।
अच्छा, एक सवाल बसपा को लेकर कि जिस तरह से अभी मायावती ने अपनी बैठक की, उसके बाद में लगातार मंडल स्तर पर उनके सम्मेलन हो रहे हैं, अभी जिला स्तर पर, और एक बड़ी बात यह की जा रही है कि संगठन में 50% युवाओं को शामिल किया जाए बसपा में, तो एक अलग तरीके से लोगों तक अपनी विचारधारा पहुंचाना, 2024 की तैयारी करना, क्या भाजपा को कहीं चिंता करने की जरूरत है इसमें?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी भी एक कैडर बेस्ड पार्टी है और बहुजन समाज पार्टी भी एक कैडर बेस्ड पार्टी है। अब बहुजन समाज पार्टी का कैडर तो था, है और आगे भी अभी जो दिख रहा है, है तो ही, उससे इनकार नहीं किया जा सकता है। और अब जनता उसमें कहाँ तक क्या करे, क्या सोच रहे हैं ये जनता, ये तो हम, मैं इसमें पूरा कॉन्फिडेंट हूँ कि आज भी माननीय आदरणीय मोदी जी और आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में जनता पूरी तरह से संतुष्ट है।
तो ये थे हमारे साथ में राज्यमंत्री Mayankeshvar Sharan Singh जी, जिन्होंने कहा कि चाहे अखिलेश यादव तेलंगाना चले जाएं, चाहे अन्य दल जो हैं जो भी तैयारी करें, लेकिन जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ग्राउंड लेवल पर उनके कार्यकर्ता से लेकर और शीर्ष नेतृत्व तक काम करते हैं, लोगों के बीच जाते हैं, जिस तरह से जनता के लिए काम किया है, उस पर भरोसा है कि एक बार फिर से 2024 में सरकार भाजपा की ही बनेगी। कैमरा सहयोगी हरिओम के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।